शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN News को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। मई, जून और जुलाई के महीनों के लिए कोई स्कूल फीस की मांग नहीं की जाए। स्कूल फीस भरने में देरी करने वाले पालकों को मानदंडों के बाहर प्रतिदिन जुर्माना लगाया जाता है। सरकार के निर्देशों के बाद भी स्कूल फीस के भुगतान को लेकर एक संदेश भेजकर अभिभावकों पर दबाव बनाया जा रहा है। भारतीय विद्या भवन स्कूल के अभिभावकों ने शैक्षणिक सत्र 2020-21 में स्कूल फीस वृद्धि को रद्द करने और सरकारी अधिकारियों की मौजूदगी में स्कूल में शिक्षक अभिभावक संघ का गठन नियमानुसार करने की मांग की है। बयान में यह भी मांग की गई कि स्कूल की फीस के भुगतान में देरी के लिए स्कूल की ओर से दंडित नहीं किया जाएगा, क्योंकि यह अन्यायपूर्ण है। अभिभावकों ने अप्रैल से जून तक के लिए तीन महीनों की छुट्टी भी मांग की, क्योंकि इस शैक्षणिक वर्ष में कोई नियमित स्कूल कक्षाएं नहीं थी। सरकार ने एक सर्कुलर जारी किया है जिसमें सभी स्कूलों को स्कूल फीस न बढ़ाई जाए और अभिभावकों को स्कूल फीस की मांग करने के लिए मजबूर न किया जाए, क्योंकि कोरोना वायरस महामारी के कारण सभी माता-पिता आर्थिक तंगी में हैं। सरकार के इस सर्कुलर को खो देने के बाद काम हिंगनघाट स्थित भारतीय विद्या भवन गिरिधर दास मोहता विद्या मंदिर की ओर से किया जा रहा है। भारतीय विद्या भवन स्कूल की ओर से स्कूल कार्यालय की दीवार पर एक पत्र पोस्ट किया गया, जिसमें कहा था 2019-20 के शैक्षणिक सत्र के लिए स्कूल की फीस को अलग-अलग वर्गों के लिए अलग-अलग तारीख से 12 से 15 प्रतिशत बढ़ाकर वर्ष 2020 से 21 स्कूल शुल्क के बारे में सरकारी नियमों को दरकिनार किया गया। स्कूल द्वारा अभिभावकों से बार-बार फीस के हिसाब से भुगतान करने को कहा गया। हिंगनघाट से INBCN News के लिए रवि एनोरकर की रिपोर्ट।